ये स्टुडेंट वेलकम वन सेगेंड टू यूर ऑनलाइन क्लासेंस बच्चों इस वाले वीडियो में मैं एक्साइज 7 नेका यहां पर हमारे ब्रेक्ट में हमारे पास्च्च मानस 8y तो हम क्या करेंगे यहां पर से कि पहले हमको दीख तो निनी रहा गया उन की को में Tamam नील रहे और यहां पर यह पर 8 या दोनों में से फोर कॉमन ने मिखल सकता है घृँन हम 4 हैं और हमने फोर बाहर ले लिया है तो यहांपर कितना बच जाएगा नमल हो जाये ज extinction रहे हो जाय LODA ना से मुझी तरीके से करना है ताकि हमारा क्या अग्या हो कॉमन मिल जाया तो है हमारा हो जाएगा टू और य का वा उतर जाएगा यानि कि हम 4x-8y को क्या लिख लिए हमने 4 bracket में x-2y लिख लिए अब हमारा यहाँ x-2y, x-2y यहाँ पर मिल गया इसलिए हमने इसको factor बनाया था अब यहाँ से हम common ले लेते हैं x-2y को तो यहाँ पर x-2y 2 है, यह common ले लेते हैं x-2y bracket के अंदर क्या बज़ जाएगा हमारे पास 1x-2y बज़ जाएगा क्योंकि यहाँ पर देखो square था यहाँ पर x-2y एक पिस बज़ जाएगा और यहाँ पर x-2y हमने common ले लिए है क्या बज़ जाएगा क्या वर 4 बज़ जाएगा जो कि plus में है तो plus में 4 इस तरीके से आप में लिख दो Is that clear? कैसे किया गया मैं हम? Simple किया मैंने यहाँ पर से x-2y जो था उसको मैंने common ले लिया और यहाँ पर square था यानिकी 220 था इसलिए एक हमने रहने दिया bracket के अंदर और फिर plus के बाद हमारे पास क्या था? 4 और x-2y था जिसमें से एक तो हमने बाहर ले लिया common ले लिया जिसको कहा जाता है तो यह 4 बजिया उस 4 को हमने यहाँ पर उतार दिया अब इसको solve कर दो तो x-2y रहे गई रहेगा यह बाहर में यह अंदर में हमारे पास x-2y और यह bracket open होगा कि plus में 4 हो जाएगा अब यह आपस में तो solve होने वाला है नहीं क्योंकि 4 दूसरा तो कोई number है नहीं यह पिर दूसरा कोई x वाला भी नहीं है नाद फिर दूसरा कोई y वाला है तो यह क्या हो जागा इतना ही इसका final answer हो जाएगा इसी तरीके से इसको फेक्टर करना था सिंपल सा क्वेश्टन था बस स्टार्टिंग में हमको फेक्टर बनाना था उसके बाद फिर हमें common मिल जाता यह होगे 22 नंबर का solve आए 23 solve करते हैं यह हमारा 23 नंबर का question है यह solve कर लेते हैं इसे भी यहाँ पर हमको क्या करना पड़ेगा सबसे पहले तो यह multiplication में है आपस में मिसका multiply कर लेते हैं ताकि हमारा यह क्या बने common वाला बन सेके तो y का स्कॉरार वाई की स्कॉरार ने दो माइनस यह एकल कवन से multiply हो तो xy और फिर माइनस और माइनस मिलकर के प्लस का sign लग जाएंगे x से multiply हो तो x का स्कॉरर और यह वाई का वाई उतर जाएगा और यह माइनस में x की पावर में 3 तो यह सब हमारा चैप्टर जो 6 में पढ़ा है ना माइनस माइनस प्लस होता है वह अला रूल और एक्स का मल्टिवल जब एक्स होता है तो चैप्टर 6 का यहां पर लेकता साब का लो बन जाएगा यह वाई का स्कुएर माइनस एक्स वाई का गुरूब बना लो दूसरा एक्स का स्कुएर वाई और माइनस एक्स का क्यूब का गूरूब बना लो अब क्या करते हैं हम यहां से common लेने की कोशिश करते हैं यहां पर भी एक y है यहां पर भी एक y है यानि कि y का square है यानि कि y तो है यहां पर और यहां पर भी है तो हम यहां से क्या करते हैं y common ले लेते हैं यहां पर से y बच जाएगा हमारे पास तो कि y का square था और minus में यहाँ पर से x बच जाएगा प्लस का sign लगा लो, यहाँ x का square है और यहाँ x का cube है तो मैंने आपको बताया है न, शुरू में बताया था कि जो छोटा वला रहा है उसको हम common ले लेते हैं, ठीक है, बड़े बले को अगर आप common ले लोगे x का square का x से multiply करना पड़ेगा, तब हमारा वो x का cube बन जाएगा तो इस तरीके से हमारा यहाँ पर भी y minus x मिल गिया हमें और यहाँ पर भी y minus x मिल गया, तो इस cancer हो जाएगा हमारा y minus x ले लो common और यह y plus x का square जो बच गया उसको लिग दो इस तरीके से question number 22, 23 solve परना था है, आज़े 24 solve करते हैं यह हमारा question number 24 है, अब देखो यहाँ पर क्या हमें दिया हुआ है a plus b का whole square, a minus b का whole square, यहाँ हमें कि हमें यहाँ पर square square जो formula हमें पढ़ा था chapter 6 में, वही वहला formula यहाँ पर पूट करना है अगर कुछ बच्चे ओने नहीं पढ़ा होगा, तो मैं प्रक्री से formula आपके लिए revise कर देता हूँ a plus b के whole square का formula क्या होता था, a का square plus b का square plus में 2ab और उसी तरीके से same to same हमारा b के square का, यानि कि minus और अगर sign लगा दे हम a minus b के whole square का formula देखें, तो वह भी same होता था, a square plus b square बस last में minus 2ab हो जाता था, यह हमने दो formula पहले वहले chapter पढ़े हैं न, वही यहाँ पर use होगा हमारा a plus b का whole square, a minus b का whole square, और यह जिद्धान देना, कि यहाँ पर a और x दो है न, यह पूरा-पूरा a का लाएगा, यह b और y पूरा-पूरा b का लाएगा, यह निकि बस यहाँ से a हमने ले लिया, x को छोड़ दिया, तो वह गलत हो जाएगा, तो आज इसको solve कर देते हैं, यहाँ पर हम इसमें formula लगा लेंगे, a plus b का whole square का, तो formula क्या होता है, a का square होता है, यानि कि हमारा ax का square, फिर plus b का square, यानि कि by का square, plus में 2ab, तो plus 2, a के जगा में ax, और plus, फिर हमारे पास multiply करना है by का, तो multiply by, यहाँ पर आप multiply का sign लगाना चो तो भी ठीक, नहीं लगाना चो तो भी ठीक, यह होगि हो first, second में plus का sign है, प्लस का sign लगा लू, यह हमारा पास a minus b का whole square, तो a का square यानि कि bx का square, यहाँ पर हम लिखेंगे bx का square, फिर plus में b का square, यानि कि ay का square, तो यह हो जाएगा ay का square, फिर minus में 2ab होता है, तो बसके यहाँ पर minus का sign लगाओ, तो लिखो A B यानि कि यह हमारा A हो जाएगा और यह हो जाएगा पुरा-पुरा B तो यहाँ पर B X और फिर A Y इस तरीके समने A multiply B कर दिया Is that clear? जरूरी नहीं कि जो हमारा formula यहाँ पर A B लिखा है तो A वाला यहाँ अमारा मतलब यह नहीं मना सकता यह B ही बना ऐसा कुछ हिने ह्माच में इमयरा A के जगहा पर है A के place में तो यह पुरा-ए खलाएगा I amara preocup B के place में तो यह पुड़ा-प्रव्बी खलाएगा चाहिए यहां पर a to be the उससे कोई मतलब Do aX by फिर यह हो जाएगा हमारा b का square x का square यहां से फिर यह अलग वाले में यहां पर हमारे पास a का square y का square हो जाएगा a square y का square फिर minus में 2 bx a y थीक है अब देखो यहां पर यह प्लस a x by है यहा पर minus a x थीक है यह वाला और बी y है आगे पीछा भाले लिखा हुआ है लेकिन मतलब तो वही है मल्टिप्लिकेशन में है यानि कि उसको हम आगे पीछे लिख सकते हैं अगर हम इसको BX AY को AX BY भी लिखे तो भी वह गलत नहीं कहलाएगा वह भी सही लाएगा तो यहां पर हमारे पास वही चीज माइनस में है तो ड़े एंक यहां से क्या करेंगा कर देंगे उत्शब कर देंगे हमारे भी सखंबर X का स्क्वेर प्लस B का स्क्वेर Y का स्क्वेर इधर B का स्क्वेर X का स्क्वेर और A का स्क्वेर Y का स्क्वेर अब हम क्या कर सकते हैं A A को एक साथ कर सकते हैं या फिर X X को एक साथ कर लो यहाप भी हुआ यह को जिसको आप कर लो तो यहाँ अपर थी स्कॉरर हो जाएइगा हमारा बीस्क Orig friendly गएप と思います याहां से मां सब्सक्रीफ सीक्वार अब यहां से ये स्कॉर्स कामन मिल जाएगा इसलिए हमें A-Square-X-Square, A-Square-X-Square है, पहले जिएका group चलो बना लेते हम यहाँ पर इस तरीके से, A-Square-X-Square, प्लस B-Square-X-Square, इधर फिर B-Square-Y-Square, प्लस में A-Square-Y-Square, अब यहां से हम क्या करते हैं, common ले लेते हैं एक्स स्क्यार को तो यह हमारा कितना हो जाएगा एक्स स्क्यार अगर common ले लेते हैं तो bracket में a square बज़ जाएगा प्लस में b square बज़ जाएगा उसी तरीके से इधर हमारा अगर हम y square को common ले लेते हैं तो हमारे पास क्या बज़ जाएगा B2 और A2 तो मुझको को इस तिरह सकते हैं A2 plus B2 ऐसे लिख सकते हैं ना भिज़ए अगर यहां पर यह B2 plus A2 आ रहा है तो मुझको यहां से हमने एक्स्वेटर प्लस यॉस्ट्पार के सव्ड लेते हैं है यह हुंग हुआ है को सईन से होगा हमने इef प्लस इक स्क्वेटर दीक्रेटर में इक्नों सबस्क्राइब तो कॉम कॉमन से हमने और यहां केमारे स mejz 5 भी solve कर लेते हैं यह हमारा 25 नमबर का question है यह solve कर लेते हैं सबस्क्राइब यहाँ पर हमको multiply करने क्लिए दिया हुआ है तो multiply कर लेंगे लिख लेते हैं पहले यह B का square plus में A का B से multiply होगा तो क्या हो जाएगा हमारा A B हो जाएगा फिर 1 का B से multiply होगा तो B ही आएगा लेकिन माइनस में साइन है और यह प्लस है तो माइनस प्लस माइनस हो जाएगा उसके बाद यह माइनस वन जो बचा हुआ है उसको उतार दो आप इस तरीके से समझ में आया ना कुछ नहीं किया मैं इस स्टेप में केवल B का इन दोनों के साथ मल्टिप्लाई किया जैसे हम चैटर 6 में करते थे एबी हो जाएगा इसका और माइनस प्लस में लिखर के माइनस वन कभी से मल्टिप्लाई होगा तो बी आ जाएगा वन भी भी हम लिख सकते हैं लेकिन वन लिखने को जूरत नहीं हम भी लिख लेंगे अब यहां से देखो के साइन लिकर के ओन लिखता हो ना बनाने के लिए तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा मली में-णूर प्लस का लिखे इसज़ह में यहां का सैन लिखे घात है ताकि मारा माइनस साल्व redki 21 यहां कोई साher सोगal गया का ग Id तो वहाँ पर मैंने आपको सिखा दिया है कि कैसे यह साइन चेंज होता है और कैसे बनता है अब देखो यहाँ पर से common मिल रहे है भी यहाँ भी common मिल रहे है भी तो यहाँ एक पीस यहाँ एक बच जाएगा तो यह लिख लेंगे हम इस तरीके से और फिर प्लस में यहाँ पर वन बच जाएगा तो प्लस में वन लिख लेंगे उसी तरीके से यहाँ पर हमारे पास कुछ common मिल रहा है क्या नए मिल रहा है एक सेकेंट अच्छा रूक हो यह यहाँ पर एबी थोड़ी लिखाएगा हमारे पास यह क्योवल बी का स्क्वार है ठीक है ए माइनस का साइन है माइनस का साइन रहने दू यहाँ पर हमारे पास वन लिख सकते हो चाहँ तो लिखना है तो लिख लो एक वन को जरूज ही नहीं अगर वन लिखते हो तो भी सही नहीं लिखोगे तो भी सही ब्रैकेट में क्या है हमारे पास बी प्लस वन पहले से हैं तो लिखने के देखो फैदा क्या है अगर यहां पर कुछ नहीं है ना यहां पर एक one है यह चीज़ आपको ध्यान में रखना है तो अगर हम one का multiply B से करेंगे तो minus B ही आएगा और minus one का multiply अगर हम one से करते हैं तो minus minus हमारा sorry minus or plus क्या हो जाएगा minus one हो जाएगा इस तरीके से यहां पर आप चाहओ तो one लिख सकते हो one मैंने क्यों लिखा वो मैं आपको बताता हूँ अब देखो हमारा B plus one B plus one common मिल रहा है तो B plus one थो हम common ले लेंगे अब AB जो है हमारे पास वो और यहां पर minus के साथ कुछ नहीं था तो वह पर हमगो कुछ तो लिखना है तो आप और क्या लिखेंगे वन लिखेंगे यह भी समझ में आगे को 25 तक के question मिलते हैं next video में जहाँ पर मैं आपको 26, 27 और 28 भी समझा दूँगा thank you for watching